भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेली जा रही तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज के दूसरे मैच में आज एक बार फिर टीम इंडिया जीत के इरादे से मैदान पर उतरेगी। पहले टी ट्वेंटी में शानदार जीत के बाद आत्मविश्वास से लबरेज टीम इंडिया के धुरंधर दूसरे टी ट्वेंटी में न्यूजीलैंड की धज्जियाँ उड़ाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। दरअसल आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में हार के बाद बौखलाए टीम इंडिया के धुरंधर दुनिया भर की टीमों को सबक सिखाने की तैयारी कर चुके हैं। पहले टी ट्वेंटी में कप्तान रोहित शर्मा और ऋषभ पंत ने ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी करते हुए साबित कर दिया है कि वर्ल्ड कप में टीम इंडिया की हार महज एक इत्तेफाक था। विराट कोहली के टीम से बाहर होते ही भारतीय टीम एक अलग अंदाज में खेल रही है। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो आज दूसरे टी ट्वेंटी मैच में टीम इंडिया की तरफ़ से दिग्गज विकेट कीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत का आएगा तूफ़ान। जी हाँ, बिल्कुल महेंद्र सिंह धोनी के अंदाज में ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी करने वाले ऋषभ पंत एक फिनिशर बल्लेबाज बन चुके हैं। ऋषभ पंत की आक्रामक बल्लेबाजी के वजह से उन्हें टीम इंडिया का दूसरा महेंद्र सिंह धोनी कहा जा रहा है। न्यूजीलैंड के कप्तान टीम सऊदी को ऋषभ पंत की तूफानी बल्लेबाजी के वजह से दूसरे टी में हार का डर सता रहा है। ऋषभ पंत के कुछ फैंस तो यह भी दावा कर रहे हैं कि आज न्यूजीलैंड के तेज गेंदबाज ट्रेंट बोल्ट और टीम सऊदी की गेंद पर ऋषभ पंत छह छक्के लगाने का कारनामा कर सकते हैं। हालाँकि ऋषभ पंत के अलावा भी टीम इंडिया के पास दो ऐसे दिग्गज बल्लेबाज हैं जो मैदान पर टिक गए तो अकेले ही न्यूजीलैंड की पूरी टीम पर भारी पड़ेंगे। जी हाँ, वह दिग्गज बल्लेबाज कोई और नहीं बल्कि वेंकटेश अय्यर और ईशान किशन है। आईपीएल मैचों के दौरान केकेआर की तरफ़ से वेंकटेश अय्यर ने जिस अंदाज में बल्लेबाजी की है, उसे देखकर माना जा रहा है कि यह दिग्गज बल्लेबाज टीम इंडिया में युवराज सिंह की कमी को पूरा कर सकता है।